अब मोदी जी को कहूँगी, ढोंग तमाशे बंद करिए, ये माफ़ी माफ़ी का जो है निंदा माफ़ी बंद करिए। अगर आप सच साबित करना चाहते हैं, इस बार आपको पास मौका मिला है। अभी तक वो सड़क से कह रही थी, आज उन्होंने सदन से कहा कि आप सिर्फ ढोंग और तमाशा कर रहे हैं गांधी के नाम का, असली आपके दिलों में जो है वो गोडसे बसा हुआ है कि पूरी भाजपा संघ मानसिकता, आतंकी साध्वी प्रज्ञा जैसे सोच के विचार के लोग जो गांधी बापू को गाली देते हैं, जो गोडसे को देशभक्त बताते हैं, उनके पीछे पूरी ताकत से खड़ी है। ये बयान उनके दिल के अंदर हमेशा था, संसद के बाहर भी था, अंदर भी है। कमेटियों में बनाना, हटाना उन्हें एक छलावे से भरकर कुछ नहीं है कि वो अंदर की जो आग है, जो नफरत है गांधी के प्रति और गोडसे के लिए जो देशभक्ति, वो छुपा नहीं पा रही है। दोहरे चरित्र की भाजपा रही है, चाल चरित्र चेहरे समय के साथ बदलती रही है। ये ढोंग करना उन्हें कहिए बंद करिए। साध्वी प्रज्ञा को जितनी अच्छी तरह बेहतर मुझे लगता है कि विपक्ष और देश जान चुका है, शायद भाजपा उसे ना जानने का ढोंग कर रही है।
भोपाल से bjp की सांसद साध्वी प्रज्ञा ने एक बार फिर महात्मा गांधी के कातिल नाथूराम गोडसे को देशभक्त बताया है। हालांकि इस बार उन्होंने ये बात सदन में कही है, ये इसलिए और चर्चा का विषय बना हुआ है। मेरे साथ आज इसी मुद्दे पर बात करने के लिए मौजूद हैं चांदनी चौक से विधायक रही अलका लांबा और सियासी गहरी सूझबूझ भी रखती हैं, इसलिए इनसे इस मुद्दे पर बात कर रहे हैं। आपसे जानना चाहूँगा, पहला सवाल यह है, साध्वी प्रज्ञा मुसलसल कह रही हैं, बार बार कह रही हैं कि नाथूराम गोडसे देशभक्त हैं, आप क्या कहेंगे?
आप उम्मीद क्या करते हैं उनसे? यही तो कहेंगी वो। आप देखिए, एक आतंकी जो सांसद बन के पार्लियामेंट में पहुंच जाएगी जब, तो वो समर्थन किसका करेगी? आ, दूसरे आतंकी का ही तो समर्थन करेगी, और वो अपना धर्म अपना फर्ज निभा रही है। एक आतंकी दूसरे आतंकी का समर्थन कर रहे हैं। और मुझे लगता है ये गलतफहमी किसी और को होगी, कम से कम मुझे तो रही नहीं, मुझे तो बिल्कुल पता था। प्रधानमंत्री जी को ये कहना कि मैं उन्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा, बिल्कुल एक, एक कहा जा सकता है ढोंग, दिखावा, छलावा, जुमलेबाजी कर रहे हैं, करते रहिए, वो पुरानी उनकी आदत है, माफ़ नहीं करेंगे। आप उन्हें टिकट देते हैं, आप उन्हें चुनाव लड़वाते हैं, आप उनके लिए प्रचार करते हैं, वो जहरीले बयान देती हैं, वो हेमंत करकरे देश के लिए जो शहीद हो गए उनके लिए अपशब्द बोलती हैं, गोडसे को देशभक्त कहती हैं। वो तो सांसद बनने से पहले ही बोल दिया था भाजपा ने कि उनकी टिकट काटी नहीं काटी ना, उल्टा वो जीत के आज सांसद बन जाती हैं। सांसद बनने के बाद कल तक वो बाहर गोडसे को एक आतंकी को देशभक्त बता रही थी और आज वो संसद के अंदर भी बता रही हैं, और वो तब बता रही हैं जब उन्हें देश की रक्षा कमेटियों में सदस्य बना लिया गया है। अब आप याद रखिए, भाजपा ने उन्हें सांसद, ये जो हमारी रक्षा से जुड़ी कमेटी का सदस्य तब तक नहीं हटाया जब तक ये बयान कि गोडसे देशभक्त है सदन के अंदर नहीं दिया था। अब हटाया जब उन्होंने वो बयान दे दिया है। तो ये तो हमें मालूम ही था कि वो बयान जो है देना के बाद हटाना उनको रक्षा मंत्रालयों से, ये गलतफहमी भाजपाइयों को होगी। हमें तो पता था ये बयान उनके दिल के अंदर हमेशा था, संसद के बाहर भी था, अंदर भी है। कमेटियों में बनाना हटाना उन्हें एक छलावे से भरकर कुछ नहीं है। असली तब मानेंगे कि आप गोडसे के आतंकियों के आतंकी विचारधारा रखने वाली प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ हैं, उनका समर्थन भाजपा नहीं करती। ये तब होगा जब आप उन्हें मात्र पार्टियों से नहीं, संसद के अंदर इस तरह के बयान के लिए उनकी सदस्यता रद्द करके उन्हें पूरी तरह से घर में नहीं बिठा देते, तब तक ये लगेगा कि आप सिर्फ ढोंग और तमाशा कर रहे हैं गांधी के नाम का। असली आपके दिलों में जो है वो गोडसे बसा हुआ है, इसीलिए उनके लोगों को आपने आज संसद से रक्षा कमेटियों में बिठाया हुआ है।
अलका जी, जो रक्षा कमेटी की मीटिंगें होने वाली हैं उनको लेकर भी काफ़ी चीज़ें अब सामने आ गई हैं कि अब उसमें भी शिरकत नहीं करेंगी साध्वी प्रज्ञा। तो आपको लगता है क्या कहीं इस तरफ कोई स्टेप बढ़ रहा है bjp का, साध्वी प्रज्ञा को लेकर बैकफुट पर आ गई है?
देखिए, बिल्कुल नहीं। दोहरे चरित्र की भाजपा रही है, चाल चरित्र चेहरे समय के साथ बदलती रही है। दिखाने के लिए कुछ है, उस हाथी की तरह है, दिखाने के दांत कुछ, खाने के कुछ, वही है। उनके दिखाने के लिए तो मोदी चेहरा है, लेकिन खाने हैं, खाने की जब बात आती है तो वो प्रज्ञा ठाकुर जैसे संघ की मानसिकता से जुड़े नथुराम गोडसे को को, को जो है वो विचारधारा इनकी खुल खुल कर समय समय पर सामने आती है। वो दिन आपको याद है जब 2 अक्टूबर गांधी जयंती देश मना रहा था, इन्हीं की एक जो है हिंदू महासभा या उनकी एक भगवाधारी हमारी जो जिनको पता नहीं क्या तो प्राची थी साध्वी क्या, वो बापू का बाकायदा एक पुतला बनाकर उन्हें गोली से दोबारा मारने का प्रदर्शित करती हैं और खून दिखाती हैं। तो ये तो है ही, इनके खिलाफ कोई कार्रवाइयाँ नहीं है क्योंकि पूरी तरह से भाजपा और संघ का समर्थन इन्हें प्राप्त है कि खुले में हम आपके खिलाफ कुछ ना कुछ करेंगे, बट आप पीछे से करते रहिएगा, आपके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, आपको पूरा प्रोटेक्ट किया जाएगा जो साध्वी प्रज्ञा को किया जा रहा है।
तो आपको लग रहा है कि साध्वी प्रज्ञा जो है वो bjp में बनी रहेंगी, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी?
बिल्कुल लगता है बनी रहेंगी, अभी तक बनी हुई है। जब उन्होंने अगर नहीं होता तो जब उन्होंने चुनाव के दौरान गोडसे को देशभक्त बता दिया था, अगर इनकी नीयत भाजपा की साफ होती, ये गोडसे नहीं गांधी की विचारधारा की पार्टी होते, सो, सोच के लोग होते, तो यकीनन उसी समय साध्वी की सदस्यता रद्द करते हुए पार्टी से उनकी उम्मीदवारी के तौर पर हाथ खींच लिए होते। लेकिन नहीं, उनको कहा गया कि आपको ध्रुवीकरण करके गोडसे और गांधी के बीच में फर्क करके गोडसे को देशभक्त साबित करिए, बताइए, उनका प्र, उनका प्रचार करिए, तब आपको वोट मिलेगा, ये कहा गया और उन्होंने वो किया और वो जीती भी। उस प्रोपोगंडा में बहुत से लोग उस छलावे में आए और वो जीती भी। जब वो जीत गई है तो उनको समझ आ गया कि गोडसे का कार्ड चल रहा है इस देश के अंदर, संघ की मानसिकता काम कर रही है, साध्वी प्रज्ञा दो ढाई लाख से जीत गई है तो उसको रक्षा कमेटियों में भी बना लिया। पर मैं कह रही हूँ आपको, पूरा विपक्ष, महाराष्ट्र का खेल आपने देखा, लोकतंत्र की हत्या होते हुए किस तरीके से देश, मीडिया, बुद्धिजीवी लोकतंत्र में एक हो गए, सड़कों में आए, न्यायालय ने भी इस पे फैसला लिया और आज हम लोकतंत्र को बचा पाए। आज इन विचारों के खिलाफ भी एकजुट होकर खड़े रहने की सख्त ज़रूरत है। और भाजपा हम कड़ी निंदा करते हैं, हम इस कमेटी में बना लिया फिर निकाल दिया। आपको कोई गलतफहमी होगी, भाजपा के नेताओं को कहना चाहूंगी, इस देश को कोई गलतफहमी नहीं। आपको लगा अच्छा प्रधानमंत्री जी ने कह दिया माफ नहीं करेंगे, साध्वी प्रज्ञा भी ये बात नहीं करेगी, अब हम इसको वापस कमेटियों में ले आते हैं, आप कमेटी में ले आए और उसका चरित्र, चेहरा, चाल, विचार पार्लियामेंट में फिर सामने आ गए, उसने गोडसे को एक बार फिर भक्त कह दिया, अब आप कमेटी से हटा रहे हो। ये ढोंग करना उन्हें कहिए बंद करिए। साध्वी प्रज्ञा को जितनी अच्छी तरह बेहतर मुझे लगता है कि विपक्ष और देश जान चुका है, शायद भाजपा उसे ना जानने का ढोंग कर रही है बार बार कि कभी आप उसके टिकट देते हैं, कभी आप उसको कमेटी में रखते हैं, कभी आप माफ़ नहीं करते, कभी आप कमेटी से हटा देते हैं। ये ढोंग तमाशे बंद करिए। सच्चाई ये है कि पूरी भाजपा संघ मानसिकता, साध्वी प्रज्ञा आतंकी, साध्वी प्रज्ञा जैसे सोच के विचार के लोग जो गांधी बापू को गाली देते हैं, जो गोडसे को देशभक्त बताते हैं, उनके पीछे पूरी ताकत से खड़ी है। इसलिए कोई कानून, कोई देश का पार्लियामेंट इन्हें जो है इनका कुछ बिगाड़ नहीं पा रहा, उल्टा इन्हें प्रोटेक्ट किया जा रहा है।
वैसे अलका जी, क्या आपको नहीं लगता कि जिस तरह से महाराष्ट्र का जो कुछ हुआ उसके बाद देखा कि मीडिया का रुख भी काफ़ी बदला हुआ नज़र आया? अभी साध्वी प्रज्ञा को भी लेकर काफ़ी अच्छे शब्द इस्तेमाल किए गए हैं मीडिया लॉबी में हमारी।
देखिए बेहतर है, हम लोग वही कह रहे हैं कि लोकतंत्र में बहुत बदलाव आया है पिछले छः सालों में। अगर आप देखेंगे कि सत्ता का किस तरीके से पूरी तरह से अपने शिकंजे में लेकर उसको दुरुपयोग करना, यानी कि बस आपको सत्ता हासिल करनी है, सत्ता हासिल करने के बाद क्या करना है, आपका मकसद एक है कि अब सत्ता हाथ आ गई, अब जितनी संवैधानिक संस्थाएं हैं वहाँ पर संघ के मानसिकता के लोगों को आपको बिठा देना है और उनके जो एजेंडे हैं, इतिहास को बदलने के एजेंडा है उनका, उनका गांधी को जो है गाली देने का इतिहास रहा है और गोडसे को देशभक्त साबित करना, सावरकर को किताबों में पढ़ाना, ये सब उनके एजेंडे में शामिल है। तो ये तमाशा खुलेआम चल रहा है, लेकिन नक्शा अगर मिलता है तो मैं आपको दिखाती हूँ कि देश का लोकतंत्र जो है वो जाग रहा है और हकीकत ये है कि इनका सफाया जो है वो होना अब शुरू हो चुका है। एक बहुत बेहतर जो है किसी ने एक नक्शा भेजा जो मैं आपको, ये इंडिया टुडे ग्रुप का ही है। 2017 में भगवा देखिए कहाँ तक था, इकहत्तर प्रतिशत राज्यों में भगवा लहर रहा था और 17 से 19 आते आते भगवा की सफाई होनी शुरू हो गई है। और ये सफाई करनी किसी और ने नहीं, विपक्ष तो खत्म कर दिया, देश तो congress मुक्त क्या नारा देते हैं, ये देश की जनता है जो गुमराह हुई थी, भगवाकरण हुआ, जहरीली सोच और मानसिकता की वजह से आज ये हो गया है कि ना अर्थनीति को लेकर इनके पास कोई पॉलिसियां नीति हैं। आज देश की अर्थव्यवस्था चरमरा रही है, बेरोजगारी, महंगाई, महिला सुरक्षा, अपराध, हर मोर्चे पर केंद्र की भाजपा सरकार फेल हो रही है, इसलिए ये हाल हो रहा है। अभी आपको जो थोड़ा बहुत भी दिख रहा है ना, आने वाले समय में अब ये भी नहीं दिखेगा, क्योंकि अब लोकतंत्र पूरी तरह से जाग चुका है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल करना चाहूँगा, तो आपकी जो बातें हैं उनसे कहीं ना कहीं निकल कर ये आ रहा है कि मोदी जी ने जो बात कही थी कि मैं साध्वी प्रज्ञा को दिल से माफ़ नहीं करूंगा, तो ये उस तरफ इशारा है कि ये बात भी एक तरह से झूठी साबित हुई।
आपके सामने है, आपके सामने प्रधानमंत्री मोदी जी, मैं माफ नहीं करूंगा। और वो जब ये कह रहे थे, जब ये कह रहे थे, उनकी बॉडी लैंग्वेज तो देखिए, प्रधानमंत्री हैं, क्या बॉडी लैंग्वेज थी जब ये बात कर रहे थे, साफ पता लग रहा था। सिर्फ आप दिल से बोल नहीं रहे थे उस समय, ज़बान से सिर्फ बोल रहे थे और दिल से यही चाह रहे थे कि साध्वी प्रज्ञा वो लाइन लेती रहे, उसी लाइन पे चलती रहे, ये जहरीली संघ की मानसिकता को दूर तक ले जाए, और इसीलिए उसका इनाम उसको मिला और उसको आपने रक्षा मंत्रालय की कमेटी में सदस्य बना दिया। और अगर लोकतंत्र की आवाज़ें ना उठी होती तो वो आज भी सदस्य होती, या उसकी जहरीली सोच और मानसिकता सदन के अंदर वो ना बोली होती तो वो बनी रहती। बट बात वो है कि वो अंदर की जो आग है, जो नफरत है गांधी के प्रति और गोडसे के लिए जो देशभक्ति, वो छुपा नहीं पा रही है। अब मोदी जी को कहूँगी, ढोंग तमाशे बंद करिए, ये माफ़ी माफ़ी का जो है निंदा माफ़ी बंद करिए। अगर आप सच साबित करना चाहते हैं, इस बार आपको पास मौका मिला है, अभी तक वो सड़क से कह रही थी, आज उन्होंने सदन से कहा है। अगर आप सच्चे मायनों में इस बात में यकीन करते हैं कि गोडसे देशभक्त नहीं है, ये देश गांधी और गांधी की विचारधारा से आगे बढ़ा है और बढ़ेगा, तो आपको साध्वी प्रज्ञा को मात्र पार्टी से ही बाहर नहीं करना है। आपको 24 घंटे के अंदर अंदर साध्वी प्रज्ञा की पार्लियामेंट के अंदर इस बयान को देने के ऊपर मिलकर प्रस्ताव लाकर उनकी सदस्यता को हमेशा के लिए समाप्त कर देना होगा।
बहुत शुक्रिया अलका जी इस पूरे मुद्दे पर हमसे बात करने के लिए। तो आपने देखा अलका लांबा हैं जिनका साफ तौर पर कहना है कि अगर भारतीय जनता पार्टी ये वाकई मानती है कि गोडसे देशभक्त नहीं है तो 24 घंटे के अंदर उन्हें साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को, जिन्होंने ये बयान दिया है, उन्हें पार्टी की सदस्यता से ख़त्म करना होगा, उन्हें हटाना होगा और साथ ही साथ साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को भारतीय जनता पार्टी से निकालना होगा। दिल्ली से कैमरा पर्सन नाजिम अली के साथ News Mx के लिए साहिल नकवी।